नमस्कार विद्यार्थियों, आज मैं आपको बीए भाग तृतीय के प्रथम प्रश्न पत्र में जे.एस. मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों के बारे में बताऊंगी। पूर्व के व्याख्यान में हमने जे.एस. मिल के स्वतंत्रता के बारे में जिन विचारों पर चर्चा की थी, गत व्याख्यान में हमने मिल ने जो स्वतंत्रता के लक्षण, उसकी विशेषताएं और स्वतंत्रता क्यों आवश्यक है, इसके बारे में विचार व्यक्त किए, उस पर चर्चा की। जैसा कि पूर्व के व्याख्यान में मैंने आप लोगों को बताया कि जे.एस. मिल की एक महत्वपूर्ण रचना है ऑन लिबर्टी, जो अठारह सौ उनसठ में लिखी गई थी और इसी में इन्होंने स्वतंत्रता के बारे में विस्तार पूर्वक लिखा है। स्वतंत्रता के प्रकारों की चर्चा हम कर रहे थे और स्वतंत्रता के प्रकार में दो प्रकार बताए हैं जे.एस. मिल ने। पहला विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता तथा दूसरा है कार्य करने की स्वतंत्रता। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में हमने जिन विचारों पर चर्चा की वो है जैसे सत्य के दमन का भय या सत्य के विभिन्न पहलू भी होते हैं और बहुत सारे विचार उन्होंने विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में कहा कि उच्च स्तर के नैतिक चरित्र का विकास भी विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के माध्यम से ही हो सकता है। इतिहास के उदाहरण भी देते हुए जे.एस. मिल ने ये समझाने का प्रयास किया कि विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कितनी आवश्यक है। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए स्वतंत्रता का जो दूसरा प्रकार है वो है कार्य करने की स्वतंत्रता। मिल के अनुसार स्वतंत्रता का दूसरा पक्ष कार्यों की स्वतंत्रता है और विचारों की स्वतंत्रता अपूर्ण है यदि उन विचारों को क्रियान्वित करने की स्वतंत्रता न हो। स्वतंत्र कार्य के अभाव में स्वतंत्र चिंतन वैसा ही है जैसा कि पक्षी उड़ना तो चाहता है पर पंख नहीं है। पर विचारणीय मुद्दा यह है कि जिस तरह विचारों की स्वतंत्रता पर कोई अंकुश नहीं होना चाहिए, उसी तरह क्या कार्यों की स्वतंत्रता भी बंधनहीन होनी चाहिए? क्या व्यक्ति के कार्यों पर शासन और समाज का कोई बंधन नहीं होना चाहिए? इन प्रश्नों का उत्तर खोजने की दृष्टि से मिल ने कार्यगत स्वतंत्रता के दो रूप बताए। पहला, ऐसे कार्य जिनका संबंध व्यक्ति के स्वयं से होता है, यानी स्वयं के साथ होता है, इन्हें वह स्वयं संबंधी कार्य कहते हैं। दूसरा, वे कार्य जिनका प्रभाव अन्य लोगों पर पड़ता है, इन्हें वह पर संबंधी कार्य कहते हैं।
मिल के अनुसार स्वयं संबंधी कार्य व्यक्ति के वे कार्य हैं जिनसे अन्य व्यक्ति प्रभावित नहीं होते और इन कार्यों का सीधा संबंध व्यक्ति के नितांत व्यक्तिक कार्यों से होता है, जैसे सिगरेट पीना, पान खाना, कपड़े पहनना, शराब पीना, जुआ खेलना आदि। वह सिगरेट पिए या पान खाए, शाकाहारी हो या मांसाहारी, आलू खाए या प्याज, इससे समाज को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। स्वयं संबंधी ऐसे नितांत निजी कार्यों को व्यक्ति को अपनी इच्छानुसार करने की पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए। इनमें राज्य को कोई प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए। मिल की मान्यता है कि जब तक कोई व्यक्ति ऐसा कार्य करता है जिसका प्रभाव केवल उसी पर पड़ता है, दूसरों पर नहीं, तब तक राज्य को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। ऐसा होने से ही व्यक्ति अपनी नैसर्गिक क्षमता का सर्वोच्च विकास कर सकता है, अपने सुख और कल्याण की अभिवृद्धि कर सकता है। लेकिन यदि ऐसे कार्य जिनका प्रभाव दूसरों पर पड़ता हो तो वो कार्य समाज और राज्य के द्वारा प्रतिबंधित किए जाने चाहिए। तो मिल के अनुसार पर संबंधी कार्य व्यक्ति के वे कार्य हैं जिनसे समाज तथा अन्य व्यक्ति प्रभावित होते हैं और ऐसे कार्यों में राज्य द्वारा हस्तक्षेप किया जा सकता है। उदाहरण के लिए शांति भंग करना, चोरी करना, सार्वजनिक स्थानों को गंदा करना आदि हमारे ऐसे कार्य हैं जिनका प्रभाव समाज के दूसरे व्यक्तियों पर पड़ता है। अतः दूसरों पर प्रभाव डालने वाले कार्यों के संबंध में व्यक्ति को स्वतंत्रता नहीं दी जा सकती। निश्चय ही व्यक्ति की स्वतंत्रता आवश्यक है, किंतु दूसरों की स्वतंत्रता का बलिदान करके नहीं। एक व्यक्ति को अपने घर में मदिरापान की स्वतंत्रता है, किंतु यदि वह मदिरापान करके सड़क पर हुड़दंग मचाता है और पड़ोसियों की नींद आराम करता है तो उसके इस कार्य के लिए खुली छूट नहीं दी जानी चाहिए और खुली छूट नहीं दी जा सकती। तो मिल ने स्वतंत्रता के जो प्रकार बताए हैं, उनमें पहले विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, जिसके बारे में मैंने पूर्व के व्याख्यान में बताया आपको। दूसरा कार्य करने की स्वतंत्रता, जिसमें दो प्रकार उन्होंने बताए, स्वसंबंधी और पर संबंधी, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। स्वसंबंधी ऐसे कार्य जिनका प्रभाव दूसरे पर नहीं पड़ता, चाहे व्यक्ति आलू की सब्जी खाए या गोभी की खाए, इससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए और इससे कोई किसी को कोई फ़र्क पड़ता भी नहीं है। ये स्वसंबंधी कार्य हैं। जैसे कोई व्यक्ति उसको अच्छा लगे कि वो सफ़ेद कलर के कपड़े पहने या लाल कलर के पहने, ये उसकी इच्छा पर निर्भर करता है।
और पर संबंधी कार्य, जैसे ऐसे कार्य जिनका प्रभाव दूसरों पर पड़ता हो, जैसे मैंने अभी आपको एक उदाहरण भी दिया कि मदिरा पान करना व्यक्ति का स्वसंबंधी कार्य है जब तक कि वो दूसरों को प्रभावित ना करे। लेकिन जैसे ही वो मदिरा पान करके शोर शराबा करता है या मोहल्ले की शांति भंग करता है या परिवार की शांति भंग करता है तो उस पर प्रतिबंध लगाए जाने बहुत ज़रूरी है। मिल की स्वतंत्रता की सीमाएँ भी है और व्यक्ति की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप की परिस्थितियों के बारे में भी मिल ने बताया है। मिल व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम पुजारी था। जे.एस. मिल ने स्वतंत्रता की सीमाएँ भी बताई है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप की परिस्थितियाँ कौन कौन सी है। मिल व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम पुजारी था, परंतु कुछ परिस्थितियों में स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगाने में भी वह नहीं हिचका। मिल ने जिन परिस्थितियों के बारे में बताया है वो इस तरह से है। यदि व्यक्ति की स्वतंत्रता के दुरुपयोग से दूसरे व्यक्तियों की स्वतंत्रता के खतरे में पड़ने की संभावना हो। इस संदर्भ में मिल ने गाड़ी चलाने के लाइसेंस का उदाहरण दिया है। वह एक अनाड़ी गाड़ी चालक की स्वतंत्रता द्वारा सड़क पर चलने वालों को मृत्यु का ग्रास नहीं बनाना चाहता। इसी प्रकार चोर डकैतों को भी स्वतंत्रता से वंचित करना चाहिए, क्योंकि उनके कार्य समाज के अन्य नागरिकों की स्वतंत्रता में बाधक होते हैं। मिल के अनुसार जब समाज अथवा राज्य की सुरक्षा संकट में हो तो व्यक्ति की स्वतंत्रता को सीमित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए, राज्य पर बाह्य आक्रमण के समय सभी नागरिकों से अनिवार्य सैनिक सेवा की आशा की जा सकती है। तीसरी परिस्थिति वह है जब किसी व्यक्ति द्वारा अपनी स्वतंत्रता का ऐसा दुरुपयोग हो जिससे उसके सामाजिक कर्तव्य के पालन में रुकावट आने की संभावना हो। उदाहरण के लिए, मिल यूँ तो मदिरापान को स्वयं संबंधी कार्य मानता है, किंतु पुलिस के सिपाही को ड्यूटी पर शराब पीने की स्वतंत्रता प्रदान नहीं करता, क्योंकि उसको यह आशंका है कि शराब पिया हुआ सिपाही शांति स्थापित करने के बजाय शांति भंग करने के कार्य करेगा। चौथा, वे व्यक्तिगत कार्य जिनके द्वारा व्यक्ति अपना पूर्ण अहित करता है, राज्य के द्वारा रोके जा सकते हैं, जैसे आत्महत्या करना। उदाहरण के लिए, यदि कोई व्यक्ति नदी पार करने के लिए एक ऐसे पुल से होकर जाना चाहता है जो टूटने की स्थिति में है, तो ऐसी स्थिति में उसे पुल से होकर जाने से रोका जा सकता है, क्योंकि व्यक्ति नदी पार तो करना चाहता है परंतु नदी में गिरना नहीं चाहता। अतः उसकी पहली इच्छा यानी नदी पार करने की अपेक्षा दूसरी इच्छा यानी नदी में न गिरने की गुरुतर है। अतः इस गुरुतर इच्छा की पूर्ति के निमित्त सकारात्मक हस्तक्षेप किया जा सकता है। मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों की आलोचना भी की जाती है और जोड़ ने ये कहा कि मिल का स्वतंत्रता पर लिखा गया निबंध विचारों की उन्मुक्ति का शायद सबसे सुंदर दिग्दर्शन है और उन विचारों की सहिष्णुता का जिन्हें हम समझ नहीं पाते समूचे साहित्य में सबसे शक्तिशाली तर्क है। लेकिन फिर भी जो मिल ने विचार दिए हैं वो कहीं ना कहीं उसमें हमें दोष दिखाई पड़ते हैं और आलोचकों ने उनकी आलोचना भी की है। पहली आलोचना की जाती है कि जिस स्वतंत्रता के बारे में मिल ने विचार दिए हैं वो खोखली और नकारात्मक स्वतंत्रता है। बार्कर के अनुसार मिल एक खोखली स्वाधीनता तथा काल्पनिक व्यक्ति का प्रतिपादन करने वाला पैगंबर था। उसके पास अधिकारों के संबंध में कोई दर्शन नहीं था। इन्हीं अधिकारों से स्वतंत्रता के विचार को एक ठोस अर्थ प्राप्त होता है। चूँकि मिल बंधनों के अभाव को स्वतंत्रता की संज्ञा देता है, अतः स्वतंत्रता की यह परिभाषा पूर्णतः नकारात्मक है। औद्योगिक सभ्यता को जो कानूनों पर आधारित होती है, निषेधात्मक स्वतंत्रता की नहीं, सकारात्मक स्वतंत्रता की आवश्यकता है। समानता की उपेक्षा। मिल स्वतंत्रता पर तो जोर देता है, किंतु आलोचक कहते हैं कि उन्होंने समानता की उपेक्षा की है। वह स्वतंत्रता को अपने आप में पूर्ण मानता है, किंतु स्वतंत्रता की सार्थकता के लिए समानता भी आवश्यक है। स्वतंत्रता समानता से अधिक उपयोगी हो सकती है, परंतु समानता के अभाव में स्वयं स्वतंत्रता भी अधिक दिनों तक नहीं टिक सकती। फिर है सनकी और झक्कियों को स्वतंत्रता देना हास्यास्पद है। मिल सनकी और झक्की व्यक्तियों को भी विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता प्रदान करता है। उसको ऐसा लगता है कि इन सनकियों में से कोई सुकरात निकल आए तो समाज के या समाज में क्रांति का सूत्रपात करके परिवर्तन का मार्ग प्रशस्त कर दे। परंतु डेविडसन का कथन है कि सनकीपन चरित्र की निर्बलता का द्योतक है, न कि उसकी उत्कृष्टता का। इसको प्रोत्साहन देने के बजाय हतोत्साहित करना आवश्यक है। कार्य स्वतंत्रता का भ्रांतिपूर्ण विभाजन मिल द्वारा जो किया गया है दो वर्गों में कि स्वसंबंधी और पर संबंधी, ये भ्रमपूर्ण है, भ्रांतिपूर्ण है।
वास्तव में व्यक्ति के कार्यों में ऐसा भेद नहीं किया जा सकता। मिल के अनुसार शराब पीना स्वयं संबंधी कार्य है। यह तभी सामाजिक रूप धारण करता है जब शराब पीकर कोई व्यक्ति सड़क पर हुड़दंग मचाए, किंतु ऐसे व्यक्ति का अपने घर में शराब पीना भी नितांत स्वयं संबंधी कार्य नहीं है। इसका उसकी पत्नी और बच्चों पर गहरा प्रभाव पड़ता है। शराबी के बच्चे उसकी देखा देखी उस दुर्व्यसन में फंस सकते हैं और इससे समाज को हानि होगी। वस्तुतः व्यक्ति का कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जिसका समाज पर प्रत्यक्ष या परोक्ष प्रभाव न पड़ता हो। इसी तरह से व्यक्ति और समाज के बीच का संबंध गलत ढंग से प्रस्तुत करना। स्वतंत्रता संबंधी विचारों से दो तथ्य उभरते हैं। एक तो यह कि मिल अपनी इस पूर्व धारणा से कभी मुक्त नहीं हो पाए कि राज्य व्यक्ति के हितों का सहायक न होकर एक बाधा है और उसका हस्तक्षेप वांछित कम है और अवांछित अधिक है। इसकी भी आलोचना की जाती है। अविकसित देशों के नागरिकों को स्वतंत्रता से वंचित करना। मिल स्वतंत्रता केवल ऐसे लोगों के लिए ही उपयुक्त मानता है जो कि विकसित है। पिछड़े और अविकसित देशों के नागरिकों के लिए स्वतंत्रता का प्रावधान नहीं करता, उनके लिए वह निरंकुश शासन को ही उपयुक्त मानता है। यह भी गलत है। अल्पमत को बहुमत से अधिक महत्व देना भी स्वतंत्रता संबंधी विचारों की एक बहुत बड़ी कमी है। मिल बहुमत की स्वेच्छाचारिता के भय से आतंकित था और इसलिए उसने उसकी तुलना में अल्पमत को अधिक महत्व दिया। वस्तुतः बहुमत के स्वेच्छाचारी होने के संबंध में मिल की धारणा गलत मान्यताओं पर आधारित है। पहले तो यह नहीं माना जा सकता कि बहुमत सदा स्वेच्छाचारी ही होता है और दूसरा, यदि वह स्वेच्छाचारी भी है तो आधुनिक लोकतंत्रात्मक व्यवस्था के पास शासन संचालन का अन्य कोई अच्छा विकल्प नहीं। तो इस तरह से मिल ने जो स्वतंत्रता संबंधी विचार दिए हैं, आलोचकों के द्वारा उसकी आलोचना भी की गई है। लेकिन फिर भी मिल ने जो विचार प्रस्तुत किए हैं स्वतंत्रता के बारे में, वो वास्तव में समाज और राजनीतिक क्षेत्र में बहुत ही उपयोगी हैं। और इनकी कमियाँ होते हुए भी मिल ने प्रत्येक व्यक्ति के व्यक्तित्व विकास के जो अवसर प्रदान किए हैं, वो वास्तव में महत्वपूर्ण माने जाते हैं और समाज को एक अनूठी then है। ऑन लिबर्टी उनकी जो पुस्तक है, वो वास्तव में व्यक्तिवाद के विकास और उसकी उन्नति में बहुत महत्वपूर्ण या गहरा योग देने वाला ग्रंथ है। उसने लोकतंत्र की दृष्टि से यह विचार दिया कि बहुमत भी निरंकुश हो सकता है और इसी तरह जो स्वतंत्रता के बारे में विचार उनके विस्तार पूर्वक हमने या हमें पढ़ने को मिलते हैं, वो वास्तव में राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जिनका सभी विद्यार्थियों को या सभी पढ़ने वालों को, समाज को, राज्य को, सभी को लाभ मिलता है। धन्यवाद।